नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्प्रेंद पांडे और मैं आप सबी का अपने यूट्यूब चैनल कोड़वाईसर में एक बार फिर से स्वागत करता हूं दोस्तों मैंने एक्सर देखा है कि आप जब भी मैं यूट्यूब के कमेंट्स पढ़ता हूं तो उसमें कहीं न कहीं दो चीजें कॉमन रहती हैं हैं कि मैंने या पोजिशन लिए है मै क्या करूं और दूसरी रहती है कि कोई एजुकेशटनल वीडियो भी है मैं चाहता हूं कि आप सीखने को मिले तो यह किन जाने है आप से ज्यादा घूछा ही मुझको होगी लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि educational वीडियो कभी भी आप शेट नहीं किया जाते Nifty और Bank Nifty Index की analysis में 25,000, 20,000 views आ जाते हैं लेकिन जब मैं stock का वीडियो बनाता हूं जिसके अंदर आपको बहुत को सीखने को मिलता है उसको कोई भी दिखना पसंद नहीं करता क्योंकि आपको खुदी मालूम है आपसे बहतर कौन जानता है कि आपका जो फर्स्ट गोल रहता है वो होता है मार्केट में क्विक पैसा बनाना और वो अक्सर आपको Nifty और Bank Nifty Index के option में मिलता है और इसी वज़य से stocks को कोई पसंद ही नहीं करता आज की वीडियो में हम इनी सब चीजों की बात करेंगे कि market का design क्या है market का cycle क्या है और किस तरके से हम अपने पैसे को rotate करें आप मेरी इतनी बात मानेंगे कि money जितना rotate की जाएगी उतने उसके बढ़ने के chances होते हैं money को अगर एक ही चीज में रखेंगे तो कभी भी वो compounded नहीं हो सकती क्योंकि हर एक चीज का अपना cycle है आज की वीडियो में समझनी की कोशिश करेगा कि मैं यहाँ पर क्या कहना चाहता हूं किस तरीके से market को देखना चाहिए एक professional trader किस तरीके से market को देखता है और किस तरीके से अपनी positions को वो switch करता है ठीक है चले introduction हो गया बात करते हैं 5050 इंडेस की आपकी अगर मैं बात करूँ मार्च 2020 की जब करोना pandemic आया था तो market में बहुत बड़ा fall आया था और उसके बाद एक recovery बहुत अच्छी recovery देखने को मिली और इस समय हम करें 15400 से 16000 की बीच में करीब दो महीने से फसे हैं इंडेस कहीं जानी रहा है मेरा आपसे एक question है कि जब भी आप किसी stock को sideways देखते हैं तो आपका reaction क्या रहता है जैसे कि आप लोग ने देखा होगा कि ITC के बारे में बहुत ज़्यादा meme निकल नहीं बहुत जो कहे जाते हैं ITC के बारे में क्योंकि चल नहीं रहा है और कोई भी आप में से उसके अंदर trade नहीं करना चाहता तो अगर मैं आपको पूछूं सेम nifty के साथ नहीं है क्या nifty एक range के अंदर नहीं फसा क्या दो महीने से index कहीं जानी रहा आपको खुद जवाब मिल जाएग तो जब आप ITC के साथ अलग behavior रखते हैं और index के साथ अलग behavior रखते हैं तो कहीं न कहीं आप अपने आप से जूट बोल लाएं एक sideways stock को कोई trade नहीं करना चाहता है एक momentum stock को सब trade करना चाहते हैं तो index में भी हमें same rule apply करना चाहिए पहली बात market में तेजी है आपने देखा होगा कि nifty 50 index के stock या nifty 50 index में वैसी momentum नहीं है जैसी की small cap और mid cap में है इसका reason क्या है और data के हिसाब से हमें क्या समझने को मिलता है सबसे पहले आप यह चीज़ के लिए कि हम एक bull market में trade कर रहे है market में भले ही वक्ती correction आ जाए लेकिन मेरा मानना ह है कि करीब 2024 से 25 तक यह bull rally चलेगी और यह आपकी life की best opportunity है कि आप यहाँ पर as a buyer बहुत ही अच्छा कर सके मैं मार्च 2020 में मैं अपनी उपलब्धिया नहीं किनारा लेकिन अगर आप दीखेंगे मार्च 2020 हमारे टेलिग्राम पे जाएंगे तो आपको दरजनों stocks मिलेंगे जि बहुत ही बढ़िया profit हुआ है इन यह कुछ स्टॉक में तो 300x 500x तक के profit दिये हैं किसी भी स्टॉक में आपको loss नहीं हुआ होगा हां profit कम हो सकता है किसी में 40% किसी में 100% किसी में 200% वह इक अलग बात है लेकिन loss नहीं हुआ होगा लेकिन आपका mind कहां पर चला है सिर्फ और सिर्फ index को treat करने में आप अपनी life की best opportunity को यहां पर lose कर रहें इस समय इंडियन stock market में बहुत बड़ी तीजी का महौल है और यहां पर जो पैसा stock आपको बना के देगा index नहीं बना के देगा खासकर small cap और mid cap में बहुत ज़्यादा opportunity है मैंने एक recent video बनाया था उसमें मैंने सार इंडिक्स की analysis की थी चाहिए निफ्टी IT हो गया निफ्टी auto हो गया निफ्टी metal हो गया सब में मैंने आपको बताया था कि यहां पर बहुत ही अच्छी तीजी हो सकती है index उतनी तीज से perform नहीं करेगा आपका question होगा कि निफ्टी 50 index perform नहीं करेगा तो mid cap कैसे perform करेंगे कि मार्केट कहां जाने वाली है में चीज होती है data ready तो हम मैं आपको पास्ट में ले जाना चाहूंगा और हम यहां पर बात करेंगे करीब आपके 2013 से जब यह आप दिखेंगी जब यह rally start ही तो निफ्टी index ने किस तरह की momentum जी और इसी जगह पर बात करेंगे कि mid cap में कैसी momentum ही अक्सर याद रखीगा कि निफ्टी 50 के stock जो है वो वेटिस जादा होते हैं सब लार्ज कैप होते हैं लेकिन जब निफ्टी में एक छोटी cv rally rally से मेरा मतलब है कि कोई consist rally नहीं होती है index जाना ही जाता है फस फस के चलने के लिए आपने 2020 में एक bull rally देख ली और आपने मा वो 21 में नहीं आने वाली और 21 में जो आप जीएंगे वो 22 में नहीं आपको देखने वाला यह समय है समय एक बार निकल जाता है तो फिर वापस बलट के नहीं आता अपने mindset को यहाँ पर change करिए ठीक है अब अगर मैं इसी जगा पर मैं mid cap का chart दिखाऊं तो आपको clear पता चल उससे बड़ा run आपको देखने को मिलेगा यह बहुत bullish market थी 2013-14 कहले है अब 2014 से लेकर 2018 तक जो rally चली जहां से mid cap ने करीब बहुत ही बढ़िया profit दिया लोग को बहुत अच्छा profit हुआ देखें confused मत हुई है मेरे सिर्फ कहने का इतना मतलब है कि mid cap में एक straight run अभी भी चालू है जो आपने 2014 में देखा वही चीज आपको यहां पर भी देखने को मिल लई है अगर मैं निप्टी का chart लगाऊ तो आपको मालूम है कि निप्टी दो महीने से एक range के अंदर फसा भी आप देख सकते हैं कि किने पड़ी रिटर्न मिले फिर आप textile को देख लीजिए textile में इस समय बहुत बड़ा भूम है textile सेक्टर की जितनी भी कंपनिया है बहुत ही आच्छा profit हो रहा है metal को देख लीजिए IT को देख लीजिए हो क्या रहा है sector wise performance हो रही है यह चीज आप सम होला बहुत भी metal चल गया IT चल गया उसकी वजह से निफ्टी में हम हाई देखते हैं और बैंक निफ्टी इंडेक्स जैसा कि मैंने कहा कि performance नहीं है थोड़ा सा correction मारता है इंडेक्स फिर से आपका नीचे जाता है तो यहां पर mix view है और आपको इंडेक्स से डिकलना पड़े से trade नहीं कर पाएंगे आपको profit नहीं होगा मैंने बीच में पूरा का पूरा सेक्टर दिया था शुगर के अंपनी जी थी सबके prices दिये थे अगर आप देखें तो रेंड का सुगर ने 16-35 का हाई मारा क्या चाहिए और 2-3 महीने में stock 200% और क्या लेंगे आप यह आपको यह एक दिन में नहीं कमाया तो stock market में मैंने किया क्या लास्ट में पता क्या चलता है 10,000 खतम फिर 10,000 रुपर लेकिया है फिर खतम फिर 10,000 रुपर लेकिया है फिर खतम जिन्दिगी भर यही करते रह जाएंगे आप इससे ज़्यादा आप कभी कुछ नहीं कर पाएंगे यह अलग बात है कि एक successful trader को आप लोग की बहुत ज़्यादा जरूरत है क्योंकि आप जब तक loss नहीं करेंगे तब तक उसका पैसा नहीं बनेगा लेकिन जब आप मुझे सुनते हैं या मैं आप मुझे mentor मानते हैं तो मेरा काम है आपको सला देना कि क्या करना चाहिए और क् मेरी बात को माने और इसे ignore करते हैं वह आपका concern है मेरा concern नहीं है अगर यह 10,000 लोग भी देख रहे हैं अगर उसमें से 10 लोग भी मेरी बात को मानकर अपने point of view को chain करते हैं तो मेरा success rate बहुत अच्छा है मुझे उन 9,990 मेंबर से sympathy रहेगी मैं इनको सिखाने की कोशिश कर स कर सकता हूं लेकिन मैं और को change नहीं कर सकता लेकिन अगर उट तस लोगों ने भी मेरी बात को सुना और समझा कि किस तरीके से market में stand करना चाहिए किस तरीके से market में appire बने seller बने देखे codevisor आपको option buy नहीं सिखाता option sell नहीं सिखाता cash में buy नहीं सिखाता future में buy और sell नहीं buy में मिलेगी option buy करेंगे option selling में मिलेगी तो selling करेंगे cash में buy मिलेगा तो cash करेंगे future में option नहीं तो future करेंगे overall आज की वीडियो का सिर्फ एक ही motive है और वो है आपको market का design समझाना कि इस समय एक bull realm चालो है आपको nifty 50 और nifty 50 के stock से चाहता mid cap और small cap में ध्यान देना चाहिए जहां पर आप 2 साल में बहुत अच्छी growth दे सकते हैं अभी भी mid cap की rally सिर्फ start भी है close नहीं हुई है खतम नहीं opportunity है यह एक अलग बात है कि sector कैसे चुने इसके लिए मैं आपकी मदद कर सकता हूं मैं सेक्टर चुनके अपनी ट्विटर पर पोस्ट कर सकता हूं आपको टेलिग्राम पर दे सकता हूं कि आपको इस sector पर धिहान रखना चाहिए आप उस sector पर दीखी कि क्या हो सकता है अगर क opportunity मिलेगी तो वह आपके साथ शेयर भी करूंगा मैं आपको सिर्फ और सिर्फ यहां पर compounding की power समझा सकता हूं इंडेक्स को भी ट्रेट करेंगा इंडेक्स से दुस्मनी नहीं है मैं खुद एक इंडेक्स ट्रेडर हूं लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इंडेक्स में फीचर म करना है option buy करना है option sir करना है मुझे यह मालूम है आपको मालूम नहीं है कि आपको क्या करना है इसका एक रीजन है आप ग्रीट से बंदे हैं आपने देखा 29 का एक 15500 का पी 81 चला गया लालच ने इतना जोर माना कि next Thursday के भी आपने उसी ट्रेड को खोजने की कोशिश करिए अ आप जो इस समय जी रहें क्या कल वो लॉट के राएगा क्या कल के दिन आपको यह पल जीने को मिलेगा नहीं मिलेगा ना तो चीजे वैसी ही है यार दुनिया रियलेस्टिक रहो ना क्यों अपने आप से जोट बोलते हो नहीं आज मैंने 200 परसंट प्रॉफिट कमाया मेरा ह नहीं था वैडनेस्टे की दिन मार्केट कही नहीं गई आप लोग और सेल करने के लिए तैयार नहीं थे लाइव मार्केट में मैंने दो स्ट्राइक प्राइज दिये थे और दोनों ही जीरो हो गया आपको क्या चाहिए सेम चीच चाहिए कल हमने 29 रुपे की कॉल सारी 29 करें तो यह सब चीजे समझ लिए मार्केट को प्रिडिक्ट मत करिए जीधर मार्केट जाए उसके हमीशा पीछे रहिए अगर आप आगे पढ़ेंगे तो तो भी होनेस्ट मार्केट इतनी स्ट्रॉंग है कि आपको कब खतम कर देगी पता ही नहीं चलेगा मार्केट बहु जीए मैं कोई लेक्टर देना नहीं चाहता मैं सिर्फ आपको यह बताना चाहता हूं कि मार्केट में जब भी करो ठीक है जब भी आप एंट्री करो तो आपका एक विजन क्लियर हो जाना चाहिए कि आज की मार्केट में अगर एक रिंज बनेगी तो अगर मेरे पास बाइंग नहीं करूंगा मैं कोशिश करूंगा कि कैस के स्टॉक में देखूं वहां क्या उप्चिन्टी बनती है वहां पर अगर मेरे को 300, 400, 500, 500, 500, 500, 500, 500 जो भी आपकी कैपिटल हो उसके हिसाब से जो भी प्रॉफिट हो उस प्रॉफिट को बुक करूंगा मार्केट को नमशकार करूंगा और अपना टर्मिनल क्लोज कर दूगा जबरदस्ती ट्रेट करोगे तो आपको भी मालूम है कि आपके साथ क्या होता है सालों से क्या हो रहा है यह मुझसे ज़्यादा आप अच्छी तरीके से समझ सकते हैं मैं मार्केट के हिसाब से चलने की कोशिश कर चलने काती है तो भी मैं लॉश नहीं करता हूं दस रॉप कर talking कि मार्केट को मैं अच्छ और जैसी मार्केट है उसी हिसाब से चलो तो मेरा कुल कहने का मतलब यहां पर यह है कि इस समय मिट कैप में बहुत अच्छी ऑप्चुन्टी मौजूद है कोशिश करिए कि आप उस ऑप्चुन्टी को क्याश करें निप्टी विप्टी इंडेस की हम अनालीसिस भी करते हैं आपके साथ लेबल भी शेर करते हैं और उस लेबल पर कैसे ट्रीट करना चाहिए मैंने यह चीज बल्टिपल टाइम समझाई है और आप कुसी अक्सर में कहता हूं कि डायरेक्शन मालूम हो जाने से आप ट्रीडर नहीं बन पाओगे जब तक आपका एक्सक्यूशन सही नहीं होगा सेग्मेंट सही नहीं होग आप कभी भी एक डेला यहां पर नहीं बना पाएंगे तो इन सब चीजों को समझ कर ही मार्केट में खड़े रहिए आज का वीडियो का प्रपस यह था कि मिट कैप को आप समझें मिट कैप में बहुत जादा ऑप्चुन्टी है निफ्टी फिप्टी इंडेक्स में करूँगा और अम्मीद करता हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो प्लिस लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्यू नमस्कार धन्यवाद जहिंद